तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूं शामी कबाब की रेसिपी, यह वेज़ शामी कबाब है, आपने बहुत बर खाये भी होँगे, एक बार आप इनको मेरे तरिके से बना कर देखें, क्योंकि मैंने यह बहुत ही कम तेल में बनाये हैं, क्योंकि आज कल ज़्यादा टेस्टी बन के तयार हुए थे आप एक बार मेरे तरीके से शामी कबाब जो है वो ज़रूर बना के देखें और इनमें बहुत ज़्यादा प्रोटीन भी है तो आप हर बार इसे ऐसे ही बनाना पसंद करेंगे Hello Everyone, Welcome Back to my Channel, Maan's CV Corner मैं हूँ Simran तो चले फिर वीडियो को शुरू करते हैं बरतन में मैंने दो कप पानिंग को उबाल लिया था अब इसमें मैंने आदा कप सोहबीन का चूरा डाल दिया है अब इसको ढखके आपको 10 मिनट के लिए रखना है उसके बाद में चान लेना है अब एक मिक्सी के जार में मैंने आदा कप रोस्टर चना लिया है भुना हुआ चना है इसका पाउडर बना लेना है अब एक बाउल में मैंने दो उबले हुए आलू लिये हैं अब इसमें मैंने आधा कप उबले हुए चने डाल दिये चनों में मैंने हल्दी और नमक डाल के इनको उबाल दिया था आप इनको एक मैशर से आपको अच्छे से मैश कर लेना है दोस्तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दें लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करे और अपने दोस्तों के साथ शेर भी करे इनको अच्छे से आपको मैश करना है अलो और चने जो है वो अच्छे से मैश हो चुके हैं अब इनके अंदर जो सोयब इनके जो अमने चूरे को वैल किया था वो डाल देना है देखे इसको मैंने अच्छे से चान लिया था एकदम सुखा सुखा हो जाता है इसको डाल देना है अब इसमें मैंने आदा कप पनीर डाला है और इसमें आदा चोटा चमच मैंने काली मिच का पाउडर डाला है और एक चोटा चमच लाल मिच का पाउडर डाला है नमा कप अपने स्वाद के अंसार डालें और अब एक चमच इसमें मैंने गरम मसाला डाल दिया और जो powder बनाया था चने का वो डाल दिया है अब इसको अच्छे से mix कर लें आपको इसको अच्छे से mix करना है जो चम्मच के साथ अच्छे से mix नहीं हो पाएगा इसके लिए आपको इसको हाथ से ही mix करना पड़ेगा एकदम इसे pressure देते हुए ताकि जो तोड़े बहुत जो आलू और चना थोड़ा रह गया है वो अच्छे से और mash हो जाएँ और सारे के सारे जो ingredients हैं आपस में अच्छे से मिल जाएँ इसके लिए इनको हाथों से mix करना बहुत जरूरी होता है ये दो-तिन मिनिट में अच्छे से mix हो जाता है अवरा का shape जो है round भी दे सकते हैं अब triangle कुछ भी shape दे सकते हैं इनको अब वैसे दें मैंने इस तरह का shape दिया है अब इसमें मैं जो इसके center में मैं एक toothpick लिया है और उसको इसके अंदर इस तरह से डाल दोंगी इस तरह से आप पाकी के जो हैं उनको भी आप जो चाहे वो शेप दे सकते हैं आपको थोड़ा सा जो टुट्पिक है है उसको थोड़ा सा बाहर की तरफ रखना है ताके आप उसको अच्छे से पकड़ सकें इस तरह से मैं एक और बना के आपको दिखा देती हूँ, आप इस तरह का शेप भी दे सकते हैं, क्योंकि कबाब के जो शेप है वो अलग लग होते हैं, राउन भी होते हैं, हर तरह का शेप होता है उनका, जैसे कटलेट का होता है, वैसे आप कबाब का भी कोई भी शेप जो ह है वो डाल दूंगे उसी तरह से जैसे उसमें डाला था एकदम मिडल में इसको डालना है आपको ये दिखिए इस तरह से मैंने सारे जो कबाब हैं वो रेडी कर लिये हैं अब इनको आपको एक गंटे के लिए फ्रिज में रख देना है अब एक खड़ाई में मैंने दो बड़े चमच तेल लिया है तेल जब हलका सा गर्म हो जाए तब इसमें आपको इनको रख देना है जो भी हमने कबाब बनाए हैं वो आप एक-एक करके इसमें रखते ध्याना है कि आपकी जो आँच है वो बहुत तेज नहीं होने चाहिए आ आप थोड़ी-थोड़ी देर बाद इनको इस तरह से पलटते रहें हर तरफ से इनको पका लिना है कोई भी साइड इसकी कच्ची नहीं रहनी चाहिए ज्यादा टाइम तक आप ना उनको रखें बार-बार उनको इस तरह से पलटते रहें ताकि सब तरफ से एक ही जैसा वो भून जाना चाहिए देखिए इनका कलर जो है वो कितना अच्छा आ रहा है अब इनको इस तरह से पकड़ के जो आगे की तरफ है वो भी थोड़ी दिल के लिए भून लेना है ताकि यह वहाँ से भी कच्छे ना रह जाए इस तरह से उनको आप खड़ा कर दें यह जो कबाब हैं वो बनके रेडी हो चुके हैं अब इनको मैं एक प्लेट में टिशू रखके सारे के सारे जो कबाब हैं वो निकाल लूँगे इस तरह से अब जो दूसरे कवाब बनाये थे उनको भी मैं एक एक करके इस तरह से कड़ाई में रखके इनको भी शेलो फ्राई कर लूँगी देखिए उतना ही तेल मैंने यूज किया है और मैंने उससे ज़दा तेल नहीं यूज किया सिर्फ दो चमच तेल डाला था उनी में दोनों बार मैं फ्राई कर रही हूँ यह अराम से हो जाते हैं आपको और तेल डालने की कोई जरुत नहीं पड़ती है इसलिए मैंने आपको बोलाए कि इनको एक गंटे के लिए फ्रिज में जरूर रखना है इसे कवाब जो है वो कभी भी फटे नहीं है यह भी हमारे जो कवाब हैं बनके रेडी हो चुकी है अब हम चटनी बना लेते हैं उसके लिए मैंने एक जार में धनिया के कुछ पत्ते लिए हैं उसमें मैंने पदीना के पत्ते डाल दिये अब इसमें मैं ने थोड़ा सा नारियल डाल दिया है कटा हुआ एक हरी मिर्च, एक चमच नीमू का रस्ट डाला है नमा कप अपने स्वाद के अंसार डालें और थोड़ा सा पानी डालके इसको पीस लिया है यह हमारी ग्रीन चटनी जो है वो भी बनके तैयार हो चुकी है उमीद करती हूँ के आपको यह रेसिपी बहुत पसंद आई होगी थैंक यू सो मज़ झाला है